गुद मॉर्णी ट्रेंट मैसल डॉक्टर शिल्पी जैस्वाल आज हम लोग जिस टॉपिक पर बात करेंगे वह है आइडिलिस्टिक थियोरी आप दिस टेट या राज जी का आदर्शवादी सिद्धान्त जिसको हम आम बोल चल की भाषा में भी कह सकते हैं कि यह आदर्शव करता है वह राज की प्रकती की बात करता है इसी और नामों से जाना जाता है जैसे एब सल्यूड dhory यानी ने रंकुष्धावादी ऩह दूसरा लिखा है फिलोसिकल थियोरी यानए की दाशनिक सिद्धान एथिकल थियोरी यानी नैतिक सिद्धान अ मेटाफेजिकल थियो अज सनुने और यानि कि राज जी का आदरसवादी नैतिक सिध्थान्थ वी है और इसके साथ रिखने कई तो न怎麼了 के नाम से भी जाना जाता है कि अधर फाद जो है जो आधर सबादी सिध्थान्थ उसको कि इन नामों से जाना जाता है अगर हम बात करें कि इसके जो आइडिलिस्टिक थीयोरी है उसके जो एक्सपॉलिंट है यानि इसके जो प्रतिपादक है वो कौन है तो सबसे पहले इसमें आम आता है Immanuel Kant का Immanuel Kant is regarded as the father of idealistic theory यानि जो Immanuel Kant है वह आदर्शवादी सिध्धांत के जनक माने जाते हैं इसके साथ ही साथ जो अन्य विद्वान जो फिलोसफर हैं जो आइडिलिस्टिक थीओरी से रिलेट करते हैं वह हेगल थॉमस हिल ग्रीन निट्से बोसांके और फिस्टे यह जो महतपूर नाम है जो की आइडिलिस्टिक थीओरी के एक्स्पोनेंट हैं अगर हम बात करें कि बेसिक प्रिंसिपल ऑफ द आइडिलिस्टिक यानि कि जो आधर्शवाद है वो आखिर में बेसिकली कहता क्या है कि यह चासिते के जो आधर्शवाद है यह क्या बात करता है ये बात करता है कि दस्टेट इस इन यहाँ पर आ दंगनडेश्वाद को अगर हम एक नौर्मल भाशा में बात करें और स्बाइब क्या है तो यहां पर जो पहला जो जहाएं है और व्यक्ति प्रिस्टा है क्या बात करता ना चैनल आगर हम बात करें कि Mask उसको authority मिलती है जो उसको संप्रभुता मिलती है वह इश्वर की द्वारा प्रदत्त है और कांट यह भी विलीव करते हैं कि व्यक्तिक के पास कोई भी अधिकार नहीं है कि वह राजी के प्रती विरोध कर सके तो यहां पर अगर हम basic principle की बात करें कि जो आदर्श्वादी यानि राजी जो है वह साध्य है और व्यक्ति जो है वह साधन है इसका मतलब यह है कि स्टेट इस टोटली कम्प्लीट और इंडिवीजुल जो है वह विदावड स्टेट अपना कोई भी help नहीं कर सकता अगर एक इंडिवीजुल को कोई भी facility चाहिए उसको कुछ भी चाहि है उसको अपने जीवन को आगे बढ़ाना है तो यहां पर जो इंडिवीजुल है वह पूरी तरीके से dependent है स्टेट पे स्टेट इस कम्प्लीट और इंडिवीजुल जो है वह स्टेट के विना इनकम्प्लीट है तो यहां पर यहां पर एक और प्रिंसिपल निकल कर आता है और यह पोरी तरीके से और जिसको हम कह सकते हैं और जैनिक त्योरी ऑप डिस्टेट जिसको हिंदी में कहते है राज का साव्यवी या आंगिक सिदधान इसका मतलब यह होता है कि राज अपने में आप में पूरी तरीके से परफेक्ट है जैसे शरीर है अगर उसके हाथ-प पैर के आपने लाइफ चर्वाइब कर पाएगा यानि की और यह लिए खूरी चेय सभी अपने आपने के अपने हम II तरह है और इंडिवीज्व वह सब्साहर है उसके बॉडी पार्ट से चाहिए तो भी जो सेरीड गए जो बॉडी है उसको कोई फरक नहीं पड़ेगा यानि कि इंडिवीज़ल जो है वह स्टेट के भीना अपना सर्वाइव नहीं कर सकते हैं यानि कि श्रेट जो है वह साध्ध को जरूरत है राजि की न कि राजर को जरूरत है वहां पर आगे लिखा हुआ है दे इंडिव सब्सक्राइब को बताता है कि राज की तरीके से निरंकुष है और यहां पर जो आधरश्वात का सिध्धानते वह यह कहता है कि राज जो है वह एक एथिकल इंसिट्यूशन राज जो है वह एक नैतिक संस्था है राज जी ही है जो व्यक्ति को बताता है कि क्या नैतिकता है क्या वैल्यू है और यहां पर इंडिविजूल जो है उसके पास कोई वैल्यू नहीं है स्टेट के पास है और स्टेट ही उसे वैल्यू सिखाता है स्टेट ही उसे जो है मूल सिखाते हैं कि किस तरीके से एक इंडिविजुल को अपनी लाइफ को सर्वाइब करना है किस तरीके से व्यक्ति जो है वो अपनी जीवन को आगे ले जाए अपनी जीवन को सर्वाइब कर सके जो आथर्ष्वादी सिध्էांत जो यह इसे फिलोसिफिकल सिध्धांत के नामसे भी जाना जाता है यह करता है राजय का जो प्रकती यह एक तरीके से फिलोसिफिकल में आता है यानि और अगर हम यह देखें कि अरिस्टो nevertheless यानि Plato जो की राजनिती सिधान के जनक है और Aristotle यानि की अरस्तो जो की राजनिती विज्ञान के जनक है उनकी राइटिंग्स में भी उनकी रचनाओं में भी यह जो philosophical theory है वो हमको देखने को मिलता है तो अगर हम आदर्शवाद के या idealism के अगर हम basic principle की बात करें तो यह जो आ आदर्शवादी राजी को बहुत सारे जो philosophical thinkers थे जो दार्शनिक सिधानतवादी थे वो एक नैतिक संस्था के रूप में मानते थे इन आदर्शवादी यह जो आइडिलिस्टिक थिंकर है वो यह कहते थे कि राजी की सदसिता है जो राजी की membership है अगर हम को अगर हम नहीं नहीं रहेंगे तो हमारा जो मनुष्य जो है वो नैतिक नहीं हो पाएगा वो योग नहीं हो पाएगा यानि कि राजी ही वो एक ऐसा मीन है एक इंड है जहां पर राजी ही एक ऐसा साधन है जो व्यक्ति को नैतिक बनाता है जो व्यक्ति को योग बनाता है जो व्यक्ति को आगल 10 सब्सद्राइम में यहां पर यहां बात की गई कि इस्टेटीजस सेळफ सफेशिंट यानि राज्य जो है वो पूरी तरीके से आत्म निर्बर और यह अधर इंडिबीजुल है ओव हल् immersive जो मानव है वो पूरी तरीके से डिपेंट करता है राज्य पर अगर हम बात करें देखें तो आइडलिजम का जो जो कॉंसेप्ट है वो स्टार्ट होता है जर्मनी में इम्वनुल कांट जो की आदर्शवात के जनक है ही इस रिगार्डे अज फादर आफ आइडलिजम और यहीगल के जो राइटिंग्स हैं हीगल का जो रचना है हीगल की जितने भी जो जो उनकी बाते हैं जो उनका फिलोसफी है उसमें उन्होंने अपने हीगल ने आदर्शवात को बहुत अधिक अच्छे से बताया है आदर् स्रेट है वह एक तरीके से और इश्वर की द्वारा बनाया गया एल्ग इसी लिए यह वह नयतिक है क्योंकि इस्वर्ण के बिबेंग नहीं है यह uvayk उसको कहां से मिलेगा यहir human being को अपनी life को अगर स्रिष्ट बनाना है आदर्श पूर्वक बनाना है अपने life का development करना है तो उसके लिए जरूरी है कि वह जो है आत्मा परमात्मा के स्थेत्व को स्विकार करते हैं और यहां पर जो यह भी कहता है कि राज जी जो है वह आंतरिक द्रिष्टी से खाफी शक्ति मान है यानि स्टेट इसे वेरी यहां पर व्यक्ति का करताव यही बन जाता है कि वह राज की समस्त आदेशों का उसके समस्त कानूनों का पालन करें और अंतराश्ट्री जगत में भी अगर हम देखें तो राज की जो शक्ति हैं वह काफी पावर पूल है और यहां पर जो कि राज एक दैवी विचार है कि स् सभी व्यक्तियों का सभी नागरिकों का सारे इंडिविजूल की बस यह एक ड्यूटी है कि वह स्टेट के और को पॉलो करें प्लेटों की बहुत प्रसिद्व पुस्तक है प्लेटों की एक फेमस बूख है अप रिपब्लिक उन्होंने भी एक आइडियल रिपब्लिक की ब पावर होती है राज स्टेट वाज ओम्नी पोटेंट यानि राज जी जो है वह भगवान की द्वारा बनाये गया है और स्टेट इसलिए काफी मोरल है और एथिकल इंसिट्यूशन है एक तरीकी का नाथिक संस्था है थॉमस ग्रीन की अगर हम बात करें तो इनका एक जो को अग्रेशन है जो आपको अक्सर एक्जाम में भी पूल सकता है कि स्टेट इस विल नॉट फोर्स इस दा बेसिस ऑफ इस यानि कि राज जी जो है वह क्या है राज जी इच्छा पर आधारित है नकी बल पर आधारित है यानि राज जी का जो आधार वह इच्छा है शक्ती अधार नहीं यहां पर यह ग्रीन वोजव ब्रेटिश फिलोसोफर ब्रेटिश आइलिस्टिक थिंगर यानिकी जो ग्रीन है थामस हेल है यह एक अंग्रेजी आधरशवादी विचारक हैं इनका यह माना है कि जो व्यक्ति है जो आराजक्तावादी जो राज्य है को है इसक नहीं हो सकता है क्योंकि कोई भी स्टेट अगर किवल पावर को यूज करेगा तो वो कभी पर्मानेंट नहीं हो सकता है इसलिए ग्रीन ये कहते हैं कि स्टेट का जो इमर्जन से वो क्यों होता है वो क्यों होता है कि वो राइट्स दे और राइट्स जो है वो इंडिविजु और state के पास state की duty है कि वह उस individual के rights को protect करें It means कि यहाँ पर Heagle का जो idealistic concept है वो थोड़ा different है Heagle से और Kant से यहाँ पर जो Thomas Green है वो state को idealistic theory की अंतरगत वो इस तरीके से define करते हैं कि state जो है वो ठीक है कि उसके पास power है वो एक moral institution है वहीं हमको नतिकता सिखाता है यह सारे चीज़े सही है लेकिन यहाँ पर green is different वो इस view में कि वो यह कहते हैं कि यह हमारी इच्छा थी कि राज्य बने न कि हमने यहाँ यहाँ पर राज्य के बनने का जो आधार वो शक्ती नहीं है बलकि वो हमारी इच्छा थी यह हमारा एक individual की इच्छा थी कि राज्य बने क्योंकि राज्य ही कैसी authority है जो कि हमें protect कर सकती है जो कि हमें rights provide कर सकती है और अगर कोई दूसरा individual उस rights को ignore करता है या उस rights का करता है तो state जो है चुकि वह powerful है उसके पास authority है तो वह हमें प्रोटेक्ट करेगी यानि कि राज्य जो है वह यह जो ग्रीन है वह राज्य की concept के अंदर कर दिये बताते हैं यहां पर जो ग्रीन है वह एक तरीके से पुलिस स्टेट की बात नहीं कर रहे है राज्य पुलिस की बात नहीं कर रहे है वह यह कह रहे हैं कि राज्य का कार क्या है कि राज्य जो है वह एक हमारे समान इच्छा का अपका एक प्रतिनी धित्व है हमारी इच्छा थी हमारा विल ता कि स्टेट का इमर्जिन सो और यह जो जो ग्रीन है वो यह कहते हैं कि what is the function of the state तो according to green कि राज का कर्तव यह है राज का कार यह है कि यह हमें protect करें सो हमें protection दे हमें हमारा social political और economic environment जो है वो individual के लिए कि इस तरीके का एक platform दे कि हर एक individual जो है वो socially political और economic यानि समाजी कार्थिक और आर्थिक रूप से वो अपना एक best performance दे सके अपना योगदान दे सके यहाँ पर green यह कहते हैं कि ठीक है राज एक नैतिक संस्ता है सब कुछ है लेकिन राज जो है वो क्या करेगा नैतिकता तो बढ़ाएगा लेकिन यहाँ यहाँ पर राज जो है वो व्यक्तियों को को डेवलब करने के लिए काम करेगा नकि पुलिस स्टेट की तरह यहाँ पर यह स्टेट को एक absolute authority नहीं देते हैं वो यह कहते हैं कि राज व्यक्ति को वो पारे काम करने दें जो कि सही है लेकिन अगर वो अगर इंडिवीजुल ऐसा काम करता है जहां पर दूसरे इंडिवीजुल को प्रॉब्लम सोती है या दूसरे इंडिवीजुल का राइट का वाइलेशन होता है तब वहां पर रोकेगी अधरवाइज इस्टेट जो है वो की help के लिए ही है यहाँ पर तो यहाँ पर idealism में जो green का concept है वो थोड़ा सा different है अगर idealistic अगर theory की बात करें तो यह कहता है कि state is in and individualism in और Hegel जो है वो बात करते हैं कि state is a moral institution यहाँ पर Hegel का एक concept है Hegel का sorry एक tagline है इनका एक quotation है the state is the march of God on earth यानि इसका हिंदी ये होगा कि राज जो है पित्वी पर इश्वर का प्रदारपड है अब जो कि राज जो है वो इश्वर के द्वारा आया है तो इसी लिए किसी भी सारे वक्तियों का ये करताव है कि वो राजी की पूजा करें और राजी को माने और राजी की कि में अगर कोई राजी कुछ भी काम करता है तो किसी इंडिविजुल को ये राइट नहीं है कि वो इंडिविजुल स्टेट के फंक्शन में रोक लगा या इंडिविजुल को इंडिविजुल को ये राइट नहीं है कि वो राजिका को प्रोटेस्ट करें राजिका का राज हीगल है वो भी यह कहते हैं कि दो तरीके के जगत होते हैं काध्यात्मिक और एक भौतिक और चुकि राज जो है वो इश्वर के द्वारा बना गया है इसलिए किसी विवक्ति के पास यादिकार नहीं कि वह राज को जो है इग्नूर करें राजी का विरोध करें तो अगर हम करें कि यह तरीके से अकी आइडिलिस्टिक फिज़ुरी को हम लिमिटेशन में कर सकते हैं या हम आधर्शवादी राजी कि अगर हम आलोचना करें तो हम कैसे कर सकते हैं अगर राज प्लैटपॉर्म पर इंडिविजुल को तो कोई राइट ही नहीं है यहां पर सारे जो इंडिविजुल है उसके राइट और उसके फ्रेडम यानि कि अप्रतिक नागरी के जो अधिकार है वो पूरी तरीके से किसी इंडिविजुल के पास तो यह राइट ही नहीं है कि वह किसी अगर राज कुछ गलतकार भी कर रहा है तो भी उसको उसका उसको प्रोटेस्ट कर सके व्यक्ति को तो यह दिकारी क्यों कि तो एक इश्वरी संस्ता है जहां पर हीगल का इकोटेशन है राजी पितिवी पर इश्वर का प्रदापड है यानि राज जी जो है वो इश्वर की द्वारा लाए गया है इसलिए किसी के पास कोई भी अधिकार नहीं है तो इस सकते हैं कि जो आइडिलिस्टिक थीओरी है वह स्टेट को कॉफी सोवरन बना देता है कि वह संप्रभू है और यहां पर कोई भी एक अथॉरिटी नहीं है जो कि स्टेट अगर कुछ गलत करे तो वहां पर चेक कर सके उसको बैलन्स कर सके और स्टेट को जो कंट्रोल मिला सके जैसे इस समय आप Constitution का अगर कोई भी आप पेपर पढ़ रहे होंगी तो आप देखें होंगी चाहिए इंडिया के में देखें तो जुडिशल अक्टिविजम है और यहां पर जुडिशरी है वो चेक और बैलन्स की थीओरी है कि अगर गवर्मेंट कुछ काम करती तो किस त इस तरीके से हमी कह सकते हैं कि जो आइडिलिस्टिक थ्योरी का अगर कॉंसेप्ट इस समय अगर हम अपने देश में लागू करें या किसी भी देश में अगर लागू हो तो वहां पर जो नागरिक है उनका तो कोई इंपोर्टेंस ही नहीं है स्टेट इस इंपोर्टेंट और इस टेट के बिना जो इंडिविजुल है उसका राइट उसके उसका सरवाई भी नहीं हो सकता तो इसलिए यहां पर जो है यह जो आइडिलिस्टिक थ्योरी है इस मॉडर्ण में काफी एक डिंजरस थ्योरी है तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि इंडिविजुल को कोई सब्सक्राइब करें थैंक यू